Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Whirlpool ऑफ इंडिया लिमिटेड के एनालिसिस करेंगे और देखेंगे, टेक्निकली जाने की कोशिश करेंगे। आज के दिन भी बहुत ज़्यादा इसमें गिरावट हुई है 6.7.1% की, तो और ये कितना ज़्यादा नीचे गिरेगा, ठीक है, इन लेवल से और कितना ज़्यादा नीचे गिर सकता है, और प्लस ये जब बाउंस बैक करेगा तो किन लेवल से बाउंस बैक कर सकता है और कितना स्ट्रांगली बाउंस बैक करेगा। तो अगर आप इसे देख रहे होंगे तो आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियरली नज़र आ रही होगी कि लगभग लगभग फोर्टीन, थर्टीन हंड्रेड, ठीक है, ये वाला जो लेवल है थर्टीन हंड्रेड के आसपास का लेवल, इस लेवल के आसपास ये कितनी बार आ चुका है। तो ये 2017 हाफ के बाद से बात करेंगे तो यहाँ पे लगभग लगभग ये तीन से तीन चार बार आ चुका है और ये अभी पांचवी बार आ रहा है, ठीक है। अभी लगभग जनवरी फरवरी के मंथ में यहाँ पे आया था, उसके बाद ये बाउंस बैक दिया था, लेकिन ये बाउंस बैक फेल होता हुआ नज़र आ रहा है, फिर से इसके पास आ रहा है। यहाँ पे हमारे पास ऊपर की ओर एक ट्रेंड लाइन है और इसी ट्रेंड लाइन से इसको रिजेक्शन मिल रहा है और उस रिजेक्शन को यहाँ पे ये नीचे की ओर गिर रहा है। अभी हमारा यहाँ पे क्या प्लान होना चाहिए अगर हम लोग इसको देखेंगे, ठीक है, तो चलिए अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे गिरने के बाद यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे एक बेस बना। बेस बनने में सेलर्स और बायर्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, इसीलिए बहुत छोटे-छोटे कैंडल बनने लगते हैं। उसके बाद चूंकि एक सपोर्ट के पास था और बहुत दिनों बाद इस सपोर्ट के आसपास आ रहा था, तो टेक्निकली इसको बाउंस बैक देना चाहिए था और ये ऊपर की ओर गया। लेकिन जो ऊपर का ट्रेंड लाइन था वहाँ से इसको क्या मिला, रिजेक्शन मिला, और रिजेक्शन मिलते ही आज और कल में बहुत ज़्यादा गिरा है। 1600 से सीधे ये 1300 के आसपास आ गया है, ठीक है। 1600 से सीधे 1300 के आसपास हो गया, मतलब 300 पॉइंट्स दो दिन में यहाँ पे फॉल देखने को हम लोग को मिल रहा है। तो हमें क्या लगता है 3-4 दिन में ऐसे पूरा का पूरा ये नीचे की ओर चला जाएगा? ऐसा टेक्निकली नहीं होता है, ठीक है। अगर क्योंकि अभी देखिए एक सपोर्ट के नीचे वाले लेवल के आसपास आ चुका है और पिछले 4-5 दिनों से, मतलब पिछले 2 वीक से लगातार इसमें क्या हो रही है, गिरावट हो रही है। प्लस थर्ड पॉइंट क्या है, पिछले 2 दिन में बहुत ज़्यादा गिरा है। तो कल के दिन इसमें क्या होना चाहिए, जनरली कल के दिन यहाँ पे एक हॉल्ट कैंडल बनना चाहिए, मतलब थोड़ा सा ये जो बहुत ही ज़्यादा इसमें जो गिरावट है इसमें cool down cool down process होना चाहिए। अगर ऐसा बड़ा कैंडल बनता है तो यहाँ पे एक छोटा कैंडल बनना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे कल के दिन एक छोटे कैंडल की उम्मीद कर सकते हैं और यहाँ पे एक छोटा कैंडल नहीं बनता है तो एक ऐसा कैंडल बनेगा जो कि नीचे की ओर जाएगा और जो नीचे के सपोर्ट्स लेवल हैं उनको टच करके फिर से क्लोजिंग ऊपर दे देगा और इस तरीके के कैंडल कल के दिन फॉर्म होना चाहिए, ठीक है। ऐसा यहाँ पे हम लोगों का एक्सपेक्टेशन है। अभी हम लोग को चार्ट जूम आउट करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं कल के दिन का आज का यहाँ पे लो कितना लगा है, तो डेली टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं। डेली टाइम फ्रेम पे देखेंगे पिछले 2 दिनों में यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हम लोग को यहाँ पे क्या गिरावट देखने को मिला है। अभी आज का लो अगर हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे, आज कैंडल का लो है थर्टीन हंड्रेड के आसपास का, ठीक है। अब थर्टीन हंड्रेड के इस पास से इस कैंडल ने क्या दिया था, बाउंस बैक। यहाँ पे जब ये नीचे था तो ये बाउंस बैक दिया था और यहाँ से मार्केट क्या चला गया था ऊपर। तो इसी लेवल का यहाँ पे आज के दिन यहाँ पे लो पकड़ा और इन कैंडल्स का लो पकड़ के आज क्या हुआ, यहाँ पे बाउंस बैक हम लोग को लास्ट 15 मिनट्स में यहाँ पे लास्ट के टाइम में यहाँ पे नज़र आ रहा है। अभी हम उस पर छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो उस पर आते हैं। उसके पहले देखेंगे अगर इन कैंडल्स का लो यहाँ पे चेक करेंगे 1240 प्लस 1210 40 के बीच में ये क्या है, इन कैंडल्स का लो है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा इसको कितना नीचे की ओर जाना चाहिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे इसको इन लेवल्स को रिटेस्ट करना चाहिए। इन लेवल्स को जब ये रिटेस्ट करेगा तो यहाँ पे क्या आएगा, एक बाउंस बैक। क्यों बाउंस बैक आना चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम जब ये आया था फरवरी, ठीक है, फरवरी के मंथ में, तो यहाँ पे हॉल्ट करने के बाद क्या हुआ था, ऊपर की ओर रैली हुई थी। लेकिन यहाँ पे इसके पहले अगर हम लोग यहाँ पे चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे बहुत तेज़ी कहीं पे भी हम लोग को बहुत फास्ट, ठीक है, कहीं पे भी हम लोग को क्या है, बहुत फास्ट सेलिंग देखने को नहीं मिला होगा, ठीक है, बहुत फास्ट सेलिंग देखने को नहीं मिला था। ये तीन दिन देखने को मिला, उसके बाद क्या मिल गया हम लोग को, bounce back. In the same way इस बार बहुत ही स्ट्रॉन्ग सेलिंग हुई है, ठीक है। अब स्ट्रॉन्ग सेलिंग लोग कितना करेंगे, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है, तो यहाँ से हम लोग को एक बाउंस बैक मिलने की प्रॉबिलिटी है। अब एग्जैक्टली लेवल कोई भी आपको नहीं बता सकता, पूरा का पूरा ये जो होता है एक सपोर्ट जोन होता है, हम सभी को पता है, ठीक है। ये पूरा पूरा क्या होता है, एक सपोर्ट जोन होता है और इस सपोर्ट जोन से हम लोग को बाउंस बैक मिलने वाला है। अब ये सपोर्ट जोन, सपोर्ट जोन जो है आने में हो सकता है दो तीन दिन लग जाए, या फिर कल के दिन यहाँ पे ये टच करके ऊपर की ओर क्लोजिंग दे दे, या फिर आने वाले इसी वीक में हो सकता है इस सपोर्ट को एक बार टच करे और यहाँ पे हम लोग को एक छोटा कैंडल या हॉल्ट कैंडल, या फिर मतलब जब इन सपोर्ट को ये टच कर रहा होगा तो यहाँ पे इस तरीके से कैंडल कोई फॉर्मेशन देखने को मिले, ठीक है। तो ऐसा कैंडल फॉर्मेशन का हम लोग को वेट करना है। ऐसे कैंडल फॉर्मेशन में हम लोग को बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बाई नहीं करना है अगेन, क्योंकि अभी आया था फरवरी में और बहुत तेज़ी से आ रहा है। तो अगर यहाँ पे हम लोग को बहुत ही छोटे कैंडल के साथ, बहुत ही छोटे एसएल के साथ अगर एंट्री मिलता है तो 20-25% क्वांटिटी में हम लोग माल लेके चले जाएंगे, ठीक है। बाकी वेट करेंगे, ऐसा जोन बने अगर उसके ऊपर ब्रेकआउट हो तब हम लोग क्वांटिटी बढ़ाएंगे, अदरवाइज हम लोग होल्ड करेंगे। वन इस टू टू के लिए मिनिमम होल्ड करेंगे, ठीक है। एंड हम लोग को one is to three, one is to four भी यहाँ पे देखने को मिल सकता है, मिलता ही है, इसीलिए मैंने क्वांटिटी कम करा है ताकि हम लोग लंबे टाइम के लिए हम लोग क्या कर सके, होल्ड कर सके। अदरवाइज वन इस टू वन चाहिए होगा तो यहाँ पे आराम से हम लोग वन इस टू वन यहाँ पे जैसे ही बाउंस बैक देगा, छोटे कैंडल के साथ हम लोग इसको वन आवर टाइम फ्रेम पे ट्रैक कर सकते हैं। इसी सपोर्ट के पास, एग्जैक्ट सपोर्ट के पास अगर वहाँ से बाउंस बैक मिलता है तो उस कैंडल का one is to two, one is to one के लिए हम लोग यहाँ पे इसको ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन कोई भी एनालिसिस आपने आप आपको करनी है एंड उसके बाद ही आपको सारे लेवल्स डिसाइड करने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ऊपर की ओर निकलेगा तो हम ऊपर की ओर क्या यहाँ पे यहाँ पे क्या एक्सपेक्ट करेंगे, मान लेते हैं इन लेवल्स के आसपास ये बाउंस बैक देता है। जब भी बाउंस बैक देगा तो ये जो ऊपर के लेवल्स है जहाँ पे आज के दिन क्लोजिंग मिली है, ये सारे लेवल एक रेजिस्टेंस के लिए इसके लिए काम करेंगे, तब जाके इस तरीके का पैटर्न हम लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। अब ये रेजिस्टेंस को किस तरीके से ब्रेक करता है, यहाँ पे जल्दी से एक ग्रीन कैंडल इस तरीके का हैमर कैंडल बना के तुरंत बाउंस बैक देता है, तो ये आराम से लगभग लगभग 1400 के आसपास आएगा एंड 1400 के आसपास आने के बाद फिर से ये प्राइस एक्शन पैटर्न बनाएगा, राइट। तो इस तरीके का इसमें ऊपर की ओर फॉर्मेशन हो सकता है। अब हम लोग और थोड़ा नेगेटिव बात कर लेते हैं कि अगर मान लेते हैं चूंकि यहाँ पे ठीक है, चूँकि यहाँ पे ये बार बार आके हिट कर रहा है और यहाँ से जिस तरीके से थोड़ा सा ऊपर की ओर जाता है 1400 के लेवल्स को रिटेस्ट करता है और फिर से इस तरीके से ब्रेक कर देता है, हैं बिल्कुल इस तरीके से ब्रेक करता है। तो यहाँ पे हम लोग नीचे की ओर कितना लेवल देख सकते हैं, तो नीचे का इसके बाद का जो हम लोग के लिए सपोर्ट पॉइंट होगा वो 1100 के आसपास है। ठीक है, ये कैंडल देख रहे हैं, ये यहाँ से जो ये इस तरीके से यहाँ पे रुक के जो रैली किया था तो ये 1100 का लेवल हमारे लिए फिर इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा। और फाइनली जो इसमें एकदम एक्चुअल लेवल जो है एटी एट हंड्रेड का ये जो लेवल है, जहाँ से ये इसने बॉस ये ब्रेकआउट दिया, ऑल टाइम हाई बना के फिर ऊपर क्यों निकल गया, ये वाला जो लेवल है, मतलब ये कंडीशन बहुत ही यहाँ पे कम प्रोबेबिलिटी है आने की, अभी फिलहाल अभी के प्राइस एक्शन पैटर्न से कम प्रोबेबिलिटी है 800 के लेवल की आने की, बट इन फ्यूचर अगर 800 के आसपास आता है तो यहाँ से बाउंस बैक देने की बहुत ही ज़्यादा हायर प्रोबेबिलिटी होगी। तब हम लोग इसके ऊपर फिर से एक वीडियो बना देंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल जो मैंने आपको अभी के लिए जो कंडीशन बनाया बताया इस वीक का, वो से हम लोग फॉलो करते हुए जाएंगे। लेकिन उसके पहले उसके लिए आपको क्या करना है, अपनी एनालिसिस ज़रूर करना है, कैसे आपको अपने पैसे मेंटेन करने हैं, कितना रिस्क लेना है, ये सब डिसाइड करने के बाद ही कोई भी डिसीजन लेना है। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.